दोस्तों, आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक रहेगा catharsis. Aristotle ने इस टर्म को कॉइन आउट किया था। ये वर्ड निकल कर आया है एक ग्रीक वर्ड कैथेरियन से, जिसका मतलब होता है पर्ज या कहें कि क्लीन करना। अब आप सोचोगे किस चीज़ को क्लीन करना और किस चीज़ से क्लीन करना। तो जब कोई ऑडियंस बैठ के कोई ड्रामेटिक ट्रेजेडी देखती है तो उस वक्त वो मेन कैरेक्टर के प्रति बहुत ज़्यादा इमोशंस फील करती है। मेनली दो टाइप के इमोशंस, पिटी और फियर। और उस ट्रेजेडी को देखने से उनके खुद के कैरेक्टर्स में कुछ बदलाव आते हैं, जिसे catharsis कहा जाता है। ये एक छोटी सी डेफिनेशन थी catharsis पर। अब मैं आपको डिटेल से समझाने की कोशिश करता हूं कि Aristotle ने इस catharsis के बारे में क्या कहा है। Aristotle ने कहा है, जब उनके सामने ड्रामा चल रहा होता है, जिसे एक्टर्स परफॉर्म कर रहे होते हैं, उस वक्त ऑडियंस सेम इमोशंस फील करती है जो मेन कैरेक्टर्स के साथ में हो रहे होते हैं, और उन्हीं इमोशंस के थ्रू ऑडियंस कुछ बेटर चीज़ें सीख सकती है अपनी लाइफ में उतारने के लिए कि हमें अपनी ज़िंदगी में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, क्योंकि उन्हें उस ड्रामा को देखते वक्त उस मेन कैरेक्टर से बहुत स्ट्रांगली अटैचमेंट हो जाता है। और ये catharsis सिर्फ ड्रामा में नहीं पाया जाता, नॉवेल्स के अंदर भी पाया जाता है। जैसे इमेजिन करो एक किताब है जिसके अंदर एक लड़का है जिसने कैंसर की वजह से अपनी माँ को खो दिया। अब एक रीडर है जो इस किताब को पढ़ रहा है, उसने भी कभी पास्ट में मान लो किसी फ्रेंड या फैमिली मेंबर को कैंसर से खोया होगा, तो वो इस किताब से डीपली अटैच हो जाएगा। इसे ही कहा जाता है catharsis. यानी ऐसी सेम सिचुएशन जिसमें रीडर या व्यूअर खुद उस किताब को पढ़ते पढ़ते या उस चीज़ को देखते देखते उस कैरेक्टर के गुस्से को, उस कैरेक्टर के हर इमोशन को, चाहे वो दुख हो गुस्सा हो, सबको अपना मानने लगे, उसे ही catharsis कहा जाता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।